पूरे भारस में पूर्ण लूप से लॉकडाउन की स्तीती बनी हुई है और कोरोना भारस के संक्रमन को रोकने के लिए सरकार पूरी तरह से मुस्तैद है और इसमें प्रसासंग समासिक संगठन और अन्ने लोग है वो भी सहयोग कर रहे है बता रहे कि ब्रही में बहुत सारी ऐसे संस्ता है जिसके द्वारा इस बिकट प्रस्तिती में गरीब लोगों को मदद किया जा रहे ब्रही के ट्रस्ट एजुकेशन चैरी टेबल सोसाइटी के द्वारा लोगों के बिच घूम घूम कर अनाज बाटा जा रहा है और जिसके पास खाने को अनाज नहीं है उनके अनाज पहुचाने के काम कर रहे है इस कारे के सरायना कई लोग कर रहे है और टीम के सभी सदसे को प्रोसाहन भी दे रहे है नमस्कार ख़वर 24 में आपका स्वागत है और मैं महम्मद सौय बक्तर पूरे भारत में लोगडाउन के स्थिती बनी हुई है और इस लोगडाउन के स्थिती में बहुत सारे ऐसे गरीब हैं जो खाने को मोहताज हैं और बढ़ी दानसवा छेतर के समाद से भी इसकार को पूरी तरह से कर रहे हैं और हमारे बरी छेतर में एजुकेशनल चेरिटेबल सोसाइटी एक चल रही है उसके जानिब से जो लोग जो है सो यहाँ पे जो समाजिक लोग हैं बरी छेतर में वो गरीबों को अनाज और राशन पानी और जरूरत का समान बाट रहे हैं बहुत ही अच्छा कारी है यह और लोग इसकी सराहना भी कर रहे हैं तो आएए एक ट्रस्ट है एजुकेशनल चेरिटेबल सोसाइटी जो बढ़ी में काम कर रही है गरीबों को इलिए और सिछा के चेतर में बहुत थारे काम कर चुकी है और अभी जो लॉग डॉन की इसकी बण्यशनल नमस्कार राता और सलाम यहां जो लोगडाउन की स्तिती बनी हुए है तो भारत वर्स में कोरोना वायरस कोविड-19 से बचने के लिए शुरचा के लिए जो बनी हुई है लोगडाउन उसमें कुछ गरीब मजदूर जिनका रोज मन रहा था जीवन या अपन मजदूरी के पैसे से होता था उनके साथ भुत्मरी की स्तिती बनी हुए है और वो लोग बहुत प्रिशान है इस प्रिशान को देखते हुए ट्रस्ट हमारा जो इंजुकेशन चुट्रेटिबल सुसेटी है उनके सारे पतेदिकारी और सदस्गन जितने भी लोगे सभी ने विचार बनाया कि हम लोग अपने अस्त हमने लाने को नहीं कहा है लेकिन उनके भी हाथ उनके भी सायोग हम लोग को मिल रहे हैं उनके द्वारा सेकल लोग ऐसे हैं जो सब्सक्राइटिक को मदद कर रहे हैं गरीबों तक अनाज पहुचाने में सायोग कर रहे हैं कोई अनाज से मदद कर रहा है तो इस तरह से हम ल बड़ी प्रसासन से भी निवदन करूंगा और भी जितने समाजिक संगठन है या सुसाइटी है और सभी सिवरे निवदन होगा कि आप लोग भी आ गया है और गरीबों को मंदत करें ताकि आपके आस पास का एक भी गरीब भूकाना सोने पाए धन्यवाद जी बहुत